नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मेष राशि वालों के लिए ये तीन महीना अप्रैल, मई और जून, ये तीन महीना 2023 में कैसे जाने वाला है, कैसे रहेगा। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सकें। तो चलते हैं वीडियो की ओर। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे अप्रैल के महीने के बारे में। मेष राशि वालों का अप्रैल महीना कैसा रहेगा? तो मेष राशि वालों के लिए ये तीन महीना कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। 6 अप्रैल को शुक्रदेव सेकंड हाउस में चले जाएंगे और चौदह अप्रैल में शुक्रदेव उच्च के हो जाएंगे, सबसे अच्छी स्थिति के हो जाएंगे। आपकी राशि में अप्रैल के महीने में आपके पास काम बहुत ही ज़्यादा रहेगा। आप इस महीने बहुत ही ज़्यादा व्यस्त रहेंगे। आपको अप्रैल के महीने में यात्रा करने का अवसर मिलेगा। आप यात्रा पे जा सकते हैं अपने काम को लेकर या फिर घूमने फिरने। चौदह अप्रैल के बाद आप काम को अच्छे से करेंगे और जो भी आपको टेंशन बनी रहेगी वो टेंशन सारी दूर होगी। अप्रैल के महीने में संतान की प्राप्ति होगी। अगर आपके घर में कोई लेडीज प्रेग्नेंट है तो आपको अप्रैल के महीने में संतान की प्राप्ति होगी। अगर आपकी शादी तय नहीं है या फिर तय नहीं हो रही है, आपकी शादी में अड़चनें आ रही हैं, आप यदि आपका वैवाहिक जीवन में समस्या आ रही है, आपकी शादी नहीं फिक्स हो रही है, बहुत ही ज़्यादा आप लोग परेशान हैं, तो वैवाहिक जीवन में अगर परेशानी चल रही है तो 22 अप्रैल के बाद आपकी विवाह से लेकर आपकी विवाह फिक्स हो जाएगी। और जो व्यक्ति शादीशुदा लोग हैं तो उनके वैवाहिक जीवन अच्छा हो जाएगा। इस अप्रैल के महीने में 22 अप्रैल के बाद आपका वैवाहिक जीवन बहुत ही अच्छा रहेगा। मई मई में अगर देखा जाए तो मई 2023 में तो मेष राशि वालों में शुक्रदेव फोर्थ हाउस में नीच के हो जाएंगे। आप अपने गुस्से में थोड़ा सा कंट्रोल करिए, अपने अपने आप को कंट्रोल करिए, अपने गुस्से को कंट्रोल करिए। मई के महीने में यदि कोई प्रॉपर्टी से जुड़ी कार्य करने वाले हैं या कहीं इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं तो मई मई का महीना ये बहुत ही अच्छा नहीं रहेगा। लेकिन ये काम कोई गाड़ी वाहन खरीद रहे हैं या फिर प्रॉपर्टी खरीद बेच रहे हैं तो ये काम आपको जून में करना है। मई के महीने में आपके लिए बिल्कुल अच्छा नहीं रहेगा। अगर आप ये काम करते भी हैं तो आपको दिक्कत जाएगी या फिर लॉस भी हो सकता है, आपका पैसा फंस सकता है, इसलिए आप जून के महीने में करिए।
बात की जाए विद्यार्थियों के लिए तो मई और जून का महीना मई मई में आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। जो विद्यार्थी हैं उनका समय मई का बहुत ही अच्छा रहेगा और मई में आपको शायद अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। अगर पेपर दे रहे, एग्जाम दे रहे हैं या फिर फॉर्म भर रहे हैं तो उसमें आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। लेकिन वही काम आप जून में करते हैं तो आपको इतना अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। मई के महीने में आप अपने वैवाहिक जीवन पर विशेष ध्यान दें। जो मेष राशि वाले हैं अपने वैवाहिक जीवन पर स्पेशल ध्यान दें। थोड़े बहुत झगड़े हो सकते हैं मई के महीने में। बात की जाए प्रेम जीवन के बारे में तो 14 अप्रैल के बाद और 20 जून तक आपका रिलेशन बहुत ही अच्छा रहेगा। 22 अप्रैल के बाद मेष राशि वालों के के पास अगर नौकरी नहीं है तो आपको नौकरी का ऑफर आएगा। आपको नौकरी के मिलने की संभावना इस महीने बन सकती है। अगर आप पहले से ही नौकरी में हैं तो आपको नौकरी में प्रमोशन मिलेगा, लोग आपका आपको सम्मानित करेंगे। इसके साथ साथ आपको काफ़ी ज़्यादा इस महीने प्रॉफिट भी देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।